नमस्कार बच्चों, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 Hindi की वर्कशीट नंबर 4 यानी कार्यपत्रक संख्या 4 को। इस वर्कशीट में हम पढ़ेंगे प्रेमचंद जी द्वारा लिखित एक पाठ दो बैलों की कथा। दो बैलों की कथा में बताया गया है कि जो जानवर होते हैं, जो पशु होते हैं, उनमें भी आपस में प्रेम होता है। वो भी प्यार की भाषा को, प्रेम की भाषा को समझते हैं। ये जो हमारी वर्कशीट है ये है आपकी 12 April 2021 की। सबसे पहले हम इस पाठ के एक अंश को पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद कुछ आसान से प्रश्न दिए गए हैं जिनको हम हल करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पाठ के साथ शुरुआत करते हैं। जानवरों में गधा सबसे बुद्धिहीन समझा जाता है। आमतौर पे कई बार आपके पिताजी जब आपके ऊपर बहुत सारा प्यार आता है तो प्यार से आपको बोलते होंगे तुम तो बिल्कुल गधे हो। समझ ही गए होंगे कि गधे किसको कहा जाता है। तो गधे को आमतौर पे सबसे बुद्धिहीन समझा जाता है, लेकिन प्रेमचंद जी के अनुसार ऐसा होता नहीं है। उसको बुद्धिहीन क्यों कहा जाता है? जब हम किसी आदमी को पढ़ले दर्जे का, पढ़ले दर्जे मतलब अव्वल दर्जे का, एक नंबर का मूर्ख या बेवकूफ़ कहना चाहते हैं तो हम उसे बेवकूफ़ नहीं कहते, घुमा फिरा के कहते हैं कि आप तो गधे हो। तो गधे की उपाधि क्यों दी जाती है? क्योंकि गधे को बुद्धिहीन माना जाता है। जब कोई ऐसी हरकत करता है कि जो बुद्धिहीन वाली हरकत होती है, तब उस व्यक्ति को, उस पर्सन को क्या कहते हैं हम? गधा कहते हैं। गधा सचमुच बेवकूफ़ है या उसके सीधेपन या निरापद सहिष्णुता ने उसे पदवी दे रखी है, यह निश्चय नहीं किया जा सकता। लेखक कहते हैं कि गधे को बुद्धिहीन या बेवकूफ़ क्यों कहा जाता है? क्या सच में बेवकूफ़ है या फिर जो उसका सीधापन है या उसकी जो सहनशीलता है उसके कारण उसको बुद्धिहीन कहा जाता है? ये अभी तक निश्चित नहीं है कि उसको बुद्धिहीन क्यों कहा जाता है। गाय सींग मारती है और ब्याई हुई जो गाय होती है वो तो अचानक ही सिंगनी का रूप धारण कर लेती है। गाय है, हालांकि वो भी सीधेपन में होती है, लेकिन सींग मार देती है और जब ब्याई हुई गाय हो तो कई बार वो अचानक ही सैनिक को आक्रमण के मूड में आ जाती है। कुत्ता भी बहुत गरीब जानवर होता है, लेकिन कभी-कभी उससे भी क्रोध आ जाता है। वैसे जिनको कुत्ते ने काटा है तो उनको पता है कि क्रोध कब और कैसे आता है, लेकिन फिर भी आमतौर पे जो गले के कुत्ते होते हैं वो काफ़ी शांत जानवर माने जाते हैं। किंतु गधे को कभी क्रोध करते नहीं सुना या ना ही देखा गया। जितना चाहे गरीब को मारो, चाहे खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो, उसके चेहरे पर कभी असंतोष की भावना नहीं होती। कभी भी गधा आंदोलन नहीं करता है, कभी भी गधा क्रांति नहीं करता है। सुना है कभी गधे ने क्रांति की हो, आंदोलन किया हो? नहीं करता ना। तो लेखक का भी मानना है कि गाय या कुत्ते हैं वो भी शांत जानवर होते हैं, लेकिन गधे की बराबरी नहीं की जा सकती। गधा है ना तो कभी क्रोध करता है, ना कभी गुस्सा करता है। उसके सामने कितनी ही सड़ी हुई घास डाल दो, कभी असंतोष दिखाई नहीं देता कि मैं ये नहीं खाऊंगा, नखरे नहीं होते हैं।
बैशाख में चाहे एक आध बार कुलेल कर लेता हो तो हमने उसे कभी खुश होते नहीं देखा। कि बैशाख के महीने में हो सकता है थोड़ा मस्ती में आ जाता है, थोड़ा बहुत कुलेल कर लेता है, उछल कूद कर लेता है, लेकिन उसे कभी खुश नहीं देखा है, ना दुख ही देखा है ना ही खुश देखा है। उसके चेहरे पर एक विषाद स्थायी रूप से छाया रहता है। सुख दुख लाभ हानि किसी भी दशा में उसे बदलते नहीं देखा, यानी कि मोह माया को वो त्याग चुके हैं कि जो कुछ भी हो उसके साथ वो एडजस्ट कर लेते हैं। ऋषि मुनियों ने जितने गुण, ऋषि मुनियों में जितने गुण हैं वह सभी उसमें प्रकाष्ठा को पहुंच गए हैं। कि जैसे ऋषि मुनियों की बात करते हैं कि वो शांत स्वभाव के होते हैं, क्रोध नहीं आता, असंतोष जाहिर जाहिर नहीं करते, सुख दुख लाभ हानि को एक समान रूप से ग्रहण करते हैं, वो सारे के सारे गुण तो गधे में है, पर आदमी उसे बेवकूफ़ कहता है ये तो गधा मूर्ख होता है, तभी तो आपको गधा कह दिया जाता है। सद्गुणों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा, कदाचित सीधापन संसार के लिए उपयुक्त नहीं है। और लेखक कहते हैं कि शायद गधे बहुत सीधे होते हैं और जो सीधे लोग होते हैं वो यहाँ पर इस विश्व में एडजस्ट नहीं कर पाते, इसीलिए तो उसका मजाक उड़ाया जाता है बेवकूफ़ कह के। ये हुआ हमारा आज का गद्यांश, जिसमें हमने पढ़ा कि कैसे गधे को लेकर के प्रेमचंद जी ने बताया कि उसके सीधेपन के कारण उसे मूर्ख कहा जाता है और जो बुद्धिहीन लोग होते हैं उनको गधा कहा जाता है। अब हम प्रश्नोत्तर की बात करते हैं। काफ़ी आसान से प्रश्न दिए गए। इस वर्कशीट में हमें छह प्रश्न दिए गए। पहला जो हमारा प्रश्न बनता है कि जानवरों में सबसे बुद्धिहीन कौन समझा जाता है, तो जानवरों में गधे को सबसे बुद्धिहीन समझा जाता है। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया गया, किसी आदमी को हम गधा कब कहते हैं? जब हम किसी आदमी को अव्वल दर्जे का बेवकूफ़ कहना चाहते हैं तो हम उसे गधा कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो तीसरा थर्ड हमारा क्वेश्चन बनेगा कि गधे को बेवकूफ़ की पदवी उसके किन गुणों के कारण मिली है? तो गधे के सीधेपन, निरापद सहिष्णुता के कारण उसे बेवकूफ़ की पदवी मिली हुई है। चौथा जो हमारा प्रश्न बनता है, गाय सिंहनी का रूप कब धारण कर लेती है? ब्याई हुई जो गाय होती है अचानक ही सिंहनी का रूप धारण कर लेती है। उसके बाद पांचवा प्रश्न हमारा रहेगा, फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, कुत्ता भी रिक्त स्थान जानवर है लेकिन कभी-कभी उसे भी रिक्त स्थान आ जाता है। तो यहाँ पर हमें बताना है कि कुत्ता भी जानवर है, तो यहाँ पे आएगा गरीब। कुत्ता भी बहुत गरीब जानवर है लेकिन कभी-कभी उसे भी क्रोध आ जाता है। तो गरीब और क्रोध हमारा इस रिक्त स्थान में हमें लिखना है। उसके बाद छठा और अंतिम प्रश्न है इस वर्कशीट का, गधा किस मास में खुश होता है, किस महीने में खुश होता है और वह खुश होने पे क्या करता है? तो गधा बैशाख मास में थोड़ा खुश होता है और खुश होने पर वो एक आध बार कुलेल, मस्ती, उछल कूद कर लेता है। तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान वर्कशीट। आपकी क्लास की सभी वर्कशीट है वो दो दिन पहले ही अपडेट कर दी जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वर्कशीट अच्छी लगी होगी। अगर ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और हाँ, एक छोटा सा कमेंट भी किया जा सकता है। Thank you, bye bye, have a nice day.